रिलायंस इंडस्ट्री की चवालीसवीं सालाना आम सभा में चेयरमैन मुकेश अंबानी ने जियो फोन नेक्स्ट का ऐलान कर दिया है। ये फोन रिलायंस जियो और गूगल की साझेदारी से बनाया गया है। ये बेहद किफायती 4G स्मार्टफोन होगा जिसे 10 सितंबर को भारतीय मार्केट में उपलब्ध करा दिया जाएगा। ये फोन भारतीय बाजार के लिए विशेष तौर पर बनाया गया है। जियो फोन नेक्स्ट स्मार्टफोन पर यूजर्स गूगल प्ले से भी ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं। फुल्ली फीचर्ड इस स्मार्टफोन को मुकेश अंबानी ने भारत का ही नहीं बल्कि दुनिया का सबसे सस्ता स्मार्टफोन बताया है। हालांकि जियो फोन नेक्स्ट की कीमतों के बारे में खुलासा नहीं किया गया है, पर एक्सपर्ट्स का मानना है कि इसकी कीमत काफी कम रखी जाएगी। ये उन 30 करोड़ लोगों की जिंदगी बदल सकता है जिनके हाथ में अभी भी 2G मोबाइल सेट है। रिलायंस के चेयरमैन मुकेश अंबानी ने बताया कि रिलायंस जियो डेटा खपत के मामले में दुनिया के दूसरे नंबर का नेटवर्क बन गया है। रिलायंस जियो के नेटवर्क पर 630 करोड़ जीबी डेटा प्रति माह की खपत होती है। पिछले साल के मुकाबले ये 45% अधिक है।